जय जिनेंद्र साथियों, स्वागत है सभी का NS Learning पर। आपके एग्जाम के लिए समय बहुत ही कम बचा है, ऐसे में आप सभी लोगों के सामने प्रस्तुत है राजस्थान संपूर्ण सामान्य ज्ञान। इस वीडियो में आप लोग कम समय में मैक्सिमम टॉपिक कवर कर सकते हैं और जिन लोगों का अभी तक Rajasthan GK का कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है वो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आप सभी लोगों के लिए दिल से प्रार्थना है कि ये सारी जो क्वेश्चंस हैं, जो भी मैटर है इस वीडियो में, वो परीक्षा के लिए बहुत ही अच्छा मार्क्स लाने वाला साबित हो। तो चलिए समय का मूल्य समझते हुए हम शुरू करते हैं। अब देखिए यहाँ पर राजस्थान जनसंख्या 2011 के अनंतिम आंकड़े दिए हुए हैं। तो ये आंकड़े आप एग्जैक्ट नहीं बोल सकते हैं, पॉइंट्स में यहाँ पर कुछ डिफरेंस भी हो सकता है, लेकिन लगभग जो नॉलेज है वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले कुल जनसंख्या की बात कर लेते हैं, जो कि कितनी है, छः करोड़ से तो ऊपर ही है, अब लगभग सात करोड़ तक पहुँचने वाली है। तो छः करोड़ पिचासी लाख जनसंख्या कहाँ की है, राजस्थान की है। उसके बाद महिला जनसंख्या को देखते हैं हम, तो तीन पॉइंट तीन जीरो करोड़ है। पुरुष जनसंख्या तीन पॉइंट पाँच छः करोड़ है। तो इनमें अगर हम डिफरेंस देखें तो पुरुष की जनसंख्या जो है वो ज़्यादा है और महिला की जनसंख्या थोड़ी कम है। आगे देखिए साक्षरता प्रतिशत कितना है टोटल राजस्थान में, छः छः पॉइंट एक प्रतिशत है, यानी कि 66.1%। उसके बाद आता है महिला साक्षरता की बात की जाए तो 52.1% है और पुरुष साक्षरता कितनी है, 79.2%। तो लड़कियों को अभी पढ़ने की आवश्यकता है। उसके बाद देखिए सर्वाधिक महिला साक्षरता कहाँ पर है, कोटा के अंदर है। चूँकि कोटा एक एजुकेशन हब बन चुका है तो सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता कहाँ पर है, कोटा के अंदर है, याद रखिएगा। और वो भी कितनी है, 66.32। तो आपको सिर्फ कोटा मेनली याद रखना है। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता की बात की जाए तो झुंझुनू के अंदर है। सबसे ज़्यादा साक्षरता वाले जो चार जिले हैं वो कौन से हैं, देखिए कोटा तो हमेशा नंबर वन पे रहेगा ही पूरे राजस्थान में। उसके बाद नंबर दो पे कौन आ जाता है, जयपुर। नंबर तीन पे आ जाएगा झुंझुनू और नंबर चार पे होगा सीकर। तो जिन लोगों ने Rajasthan GK को अच्छे से प्रिपेयर कर लिया है एक बार फिर से यहाँ पर रिविजन कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए कई बार एग्जाम में सीक्वेंस पूछ ली जाती है, आरोही क्रम में, अवरोही क्रम में, कम साक्षरता वाले, ज़्यादा साक्षरता वाले जिले। तो आप लोग याद रखें सबसे कम साक्षरता वाले जो चार जिले हैं पूरे राजस्थान में, उनमें कौन है, सबसे कम है जालोर। जालोर में सबसे कम पढ़े लिखे लोग हैं। उसके बाद आता है सिरोही, नेक्स्ट आता है प्रतापगढ़ और उसके बाद आता है बांसवाड़ा। यानी कि प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा भी जो है जालोर और सिरोही से आगे बढ़ चुके हैं। अगला इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं लिंगानुपात का, यानी कि पुरुषों के कंपैरिजन में महिलाओं की संख्या कितनी है, that is 928 पर 1000 जेंट्स। ठीक है, सर्वाधिक लिंगानुपात देखा जाए तो कहाँ पर है? डूंगरपुर में है। देखिए यहाँ पर 1000 पुरुषों पर 990 महिलाएं हैं। नेक्स्ट है न्यूनतम लिंगानुपात। सबसे कम लिंगानुपात जो है राजस्थान में वो धौलपुर जिले में है और वो कितना है? 845। तो ये सभी इंपॉर्टेंट आंकड़े हैं, इनमें से एक ना एक क्वेश्चन तो जरूर एग्जाम में छपेगा। देख लीजिए आगे जनघनत्व की बात हो रही है, यहाँ पर डेंसिटी की बात हो रही है, पॉपुलेशन। ठीक है, तो 200 पर स्क्वायर किलोमीटर यानी कि एक किलोमीटर जो एरिया होता है, वन स्क्वायर किलोमीटर में टोटल कितने जो है लोग रहते हैं? 200 लोग रहते हैं। ये होता है जनघनत्व। फिर देखिए सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? भरतपुर है। भरतपुर में डेंसिटी ज़्यादा है, ज़मीन कम है और लोग ज़्यादा रहते हैं, 503। ठीक है, आगे देखिए न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? जैसलमेर है। यानी कि यहाँ पर स्पेस तो काफ़ी सारा है लेकिन पॉपुलेशन जो है वो थोड़ी कम है। कितनी है? 17, यानी कि एक वर्ग किलोमीटर में केवल 17 जने रहते हैं और भरतपुर में एक वर्ग किलोमीटर में 503 जने रहते हैं। उसके बाद देखिए दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर, यानी कि दशकीय मतलब 10 वर्षों में कितनी जनसंख्या में वृद्धि हुई है, that is 21.3%। तो ध्यान रखिएगा हमेशा वृद्धि हो रही है तो कमी का तो काम ही नहीं है। उसके बाद देख लीजिए सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, वो है जयपुर। ऑब्वियसली जयपुर ही होगा, काफ़ी बड़ा है, that is 66.6 lakh population जो है यहाँ पर है। उसके बाद न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला देखें तो कौन सा है? जैसलमेर। तो देखिए इनको रिलेट करिएगा, न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला जैसलमेर है 6.7 लाख। चूँकि यहाँ पे जनसंख्या बहुत कम है तो जनघनत्व भी क्या होगा, कम होने के चांसेस हैं। तो जैसलमेर 17 यहाँ पर और जैसलमेर 6.7 लाख। तो यहाँ पर आपके जो इम्पोर्टेंट आंकड़े हैं वो समाप्त होते हैं। अब हम महत्वपूर्ण जो प्रश्न है उन पर नज़र डाल लेते हैं। एक बार इन प्रश्नों को जरूर देख करके आप लोग जाएं। देखिए जीण माता का मंदिर किस जिले में है? सीकर में है। पुष्टि मार्गीय वैष्णव संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ है? That is in Nathdwara. Vallabh संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? वल्लभाचार्य। वल्लभ संप्रदाय वल्लभाचार्य। जसनाथी संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ पर है? तो कतियासर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्बार्काचार्य द्वारा प्रवर्तित निम्बार्क संप्रदाय को किस नाम से जाना जाता है? इसे जाना जाता है हंस संप्रदाय के नाम से। बैली कृष्ण रुक्मणी री पुस्तक के लेखक कौन है? That is Prithviraj Rathore. Prithviraj Raso के लेखक चंद बरदाई। ठीक है, याद रखिएगा पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है? चंद बरदाई। किस शासक के राजकवि व सामंत थे? ये थे अजमेर के पृथ्वीराज राठौड़। जो शासक थे इनके राजकवि रहते थे दरबार में और सामंत थे। प्रसिद्ध प्रेम कथा ढोला मारूरा दोहा, ढोला मारू के नाम से कई सारी होटलें भी चलती हैं, रेस्टोरेंट चलते हैं, तो ढोला मारूरा दोहा के रचनाकार कौन थे? ये थे कल्लोल।
कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण महाराणा कुंभा ने किस प्रमुख वास्तुकार व शिल्पी की देखरेख में कराया था? वो किसकी देखरेख में कराया था? मंडन की। चित्तौड़गढ़ दुर्ग को राजस्थान का गौरव एवं गढ़ों का सिरमौर कहा जाता है। क्वेश्चन से क्वेश्चन बन रहा है, अच्छे से पढ़ें। जिसका निर्माण किस मौर्य शासक ने कराया था? तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग बहुत ही ज़्यादा फेमस है, कई फॉरेनर्स इसको देखने के लिए भी आते हैं, विजिट करने आते हैं इसको। तो इसका निर्माण जो है चित्रांगद मौर्य ने करवाया था। चीनी मिट्टी के बर्तनों पर नीले रंग से चित्रण की कला क्या कहलाती है? वो कहलाती है, ये कहलाती है ब्लू पोट्री। क्या कहलाती है? Blue pottery. अगला क्वेश्चन देख लीजिए बारह, पिछवाई पेंटिंग के लिए कौन सा शहर सर्वाधिक प्रसिद्ध है? तो ये है नाथ द्वारा। चलिए एक्टिव होकर थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। ऊन को कूट कूट कर तथा दबाकर बनाए जाने वाले नमदों के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? ये है टोंक। चित्तौड़गढ़ जिले का कौन सा गांव आजम प्रिंट के लिए प्रसिद्ध है? आकोला। आकोला और आजम थोड़ा सा रिलेट करें। नीले व लाल रंग का सर्वाधिक प्रयोग अजरक प्रिंट के लिए कौन सा नगर प्रसिद्ध है? तो ये है बाड़मेर। भैंसलाना किसके खनन के लिए प्रसिद्ध है? काले संगमरमर के लिए भैंसलाना प्रसिद्ध है। देखिए भैंस काली होती है तो कौन सा संगमरमर हो जाएगा? संगमरमर भी काला हो जाएगा। राजस्थान में किस जनजाति के लोगों की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो ये है मीणा जनजाति के लोगों की जनसंख्या सर्वाधिक है, इनका यहाँ पर वर्चस्व है। अब देखिए आगे क्वेश्चन नंबर अठारह, पाबूजी राठौड़ व जिंदराव खींची के मध्य युद्ध कब हुआ? युद्ध से संबंधित क्वेश्चन आ सकते हैं आपके एग्जाम में। देखिए बारह सौ छियासठ ईस्वी में हुआ था, पाबूजी राठौड़ और जिंदराव खींची के मध्य। किस लोक देवता का स्मारक मकबरा नुमा है तथा इसके प्रवेश द्वार पर बिस्मिल्लाह भी अंकित है? वो है जाहर पीर गोगा जी। क्या है? Jahar Pir Goga ji. Question number twenty, Abhinav Bharatacharya किस शासक को कहा जाता है? महाराणा कुंभा को कहा जाता है। किस जिले को भटनेर का किला कहा जाता है? तो हनुमानगढ़ किले को। किसको? हनुमानगढ़ किले को भटनेर का किला कहा जाता है। मारवाड़ में राठौड़ वंश की स्थापना किसने की? राव सीहा ने की। पुष्कर में 19वीं शताब्दी में बना रंगनाथ जी का मंदिर, बहुत फेमस है रंगनाथ जी का मंदिर, किस शैली में बना हुआ है? तो ये दक्षिणी शैली में बना हुआ है। तो सभी को पता है कि पुष्कर में रंगनाथ जी का मंदिर है, लेकिन किस शैली में ये बना हुआ है? दक्षिणी शैली में बना हुआ है। देव सोमनाथ मंदिर किस जिले में स्थित है? तो डूंगरपुर जिले में स्थित है। तो अगेन एक टॉपिक है मंदिरों वाला, मंदिर से एक क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में।
बाड़मेर जिले के किराड़ू के प्रसिद्ध मंदिरों में सबसे प्रमुख जैन मंदिर, सबसे प्रमुख मंदिर कौन सा है? तो यह है सोमेश्वर महादेव का। नॉर्मली मंदिर की बात हो रही है यहाँ पर, सबसे प्रमुख मंदिर कौन सा है जो बाड़मेर जिले के किराड़ू के प्रसिद्ध मंदिर हैं, तो वो कौन से हैं? सोमेश्वर महादेव का मंदिर जो है वो सबसे प्रमुख मंदिर है। तो पूछा जाए कहाँ पर है? बाड़मेर जिले में है। राजस्थान में राज्य स्तरीय पशु मेले सबसे ज़्यादा किस जिले में भरते हैं? तो नागौर में भरते हैं। याद रखिएगा, पशु मेले के हिसाब से कौन फेमस है? नागौर। एस्बेस्टस के उत्पादन में राज्य का स्थान कौन सा है? खनिज की बात हो रही है तो प्रथम स्थान है, इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि हमारे राज्य का प्रथम स्थान है एस्बेस्टस, एस्बेस्टस के उत्पादन में। धामण, करड़ एवं अंजन क्या है? ये राजस्थान में घास की किस्में हैं। ऊंट की खाल पर स्वर्ण युक्त मीनाकारी व चित्रांकन आदि करने की जैसलमेर की जो बहुआयामी कला है उसका नाम है उस्ता कला। क्या है? उस्ता कला। क्योंकि ये ऊंट की खाल पर होती है अतः इसे क्या कह दिया जाता है? उस्ता कला। सबसे पुरानी नहरों में से एक गंग नहर का निर्माण बारह उन्नीस सौ सत्ताईस में फिरोजपुर पंजाब के निकट हुसैनीवाला में सतलज नदी से नहर निकालकर किसने कराया था? बीकानेर के राजा गंगा सिंह ने करवाया था। क्योंकि नाम इसका क्या है? गंग नहर। किसके नाम पर पड़ा? राजा गंगा सिंह के नाम पर। खारी नदी किस अपवाह तंत्र का अंग है? बंगाल की खाड़ी का अंग है, यानी कि ये कहाँ पर गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। राजस्थान, तो इसको रिलेट कर लीजिए, जो खारी है ना, खारी से खाड़ी, अब कौन सी खाड़ी फेमस है? बंगाल की खाड़ी ज़्यादा फेमस है, तो खारी नदी कहाँ पर जाके गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। आगे देखिए, राजस्थान के मेवाड़ राज्य के वो कौन शासक थे जिन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए पंडित मदन मोहन मालवीय को आर्थिक सहयोग दिया? कौन थे वो? महाराणा फतेह सिंह। तो चलिए इसमें दो क्वेश्चन बन गए हैं, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय पंडित मदन मोहन मालवीय, और दूसरा क्वेश्चन क्या बन गया, इनके सहयोग किसने की थी? महाराणा फतेह सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 33, राजस्थान में प्रथम सहकारी समिति 1905 में कहाँ स्थापित की गई? तो अजमेर जिले के भिनाई में। यहाँ पे बात हो रही है प्रथम सहकारी समिति की। कर्नल जेम्स टोड ने किस युद्ध को मेवाड़ का थर्मोपोली कहा था? तो यह है हल्दी घाटी युद्ध को क्या कहा था? Thermopylae. Question number 35, colonel James Tod बहुत इंपॉर्टेंट है राजस्थान एग्जाम के लिए, इससे भी कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इन्होंने किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा था? तो अभी आपके जो मैराथन चल रहा है इसी तरीके से मेवाड़ का मैराथन किसे कहा था? दिवेर युद्ध को कहा था, मेवाड़ का मैराथन। उस स्थान का नाम क्या है जहां महाराणा प्रताप का 19 जनवरी पंद्रह को देहांत हुआ था, जहां उनकी समाधि भी स्थित है। वेरी इंपॉर्टेंट महाराणा प्रताप, उदयपुर के पास चावंड गांव में। महाराणा प्रताप और अकबर की सेना के सेनापति मान सिंह, अकबर की सेना का सेनापति कौन था? मान सिंह था, के बीच 21 जून 1576 को प्रसिद्ध युद्ध कहाँ हुआ था? तो याद रखें नाथद्वारा के निकट हल्दी घाटी में। तो हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था और किस किस के बीच में हुआ था, याद रखें। सन उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित राजस्थान संगीत नाटक अकादमी कहाँ स्थित है? तो यह है जोधपुर में। दो दो क्वेश्चन बन रहे हैं, याद रखिएगा। पहली बात तो संगीत नाटक अकादमी कब स्थापित हुई? उन्नीस सौ सत्तावन में। दूसरी बात कहाँ स्थापित हुई? तो जोधपुर में। सन उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित राजस्थान ललित कला अकादमी की बात की जाए तो वो कहाँ पर है? जयपुर में। संगीत की बात की जाए तो जोधपुर में, ललित कला अकादमी की बात की जाए तो जयपुर में। सेवण घास राज्य के किस जिले में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? तो ये जैसलमेर जिले में। हनुमानगढ़ के किले को किस नाम से जाना जाता है? भटनेर का किला। जंगली मुर्गों के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है? तो वह है माउंट आबू। तो आपके अभ्यारण्य, वन्य जीव अभ्यारण्य, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से क्वेश्चन बन सकता है, अच्छे से पढ़ करके जाएं इस टॉपिक को। जंगली मुर्गों के लिए कौन प्रसिद्ध है? माउंट आबू प्रसिद्ध है। उड़न गिलहरियों के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है? तो प्रतापगढ़ जिले का कौन सा? सीता माता अभ्यारण्य। अब ये भी पूछा जा सकता है कि सीता माता अभ्यारण्य कहाँ पे है? प्रतापगढ़ जिले के अंदर है। तो सीता माता अभ्यारण्य किसके लिए फेमस है? उड़न गिलहरियों के लिए फेमस है। ओके, उड़न गिलहरियों के लिए फेमस है। राजस्थानी भाषा में प्रकाशित होने वाली पत्रिका जागती जोत का प्रकाशक कौन है? जागती जोत, भाई हमेशा जगते रहो। राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी H I N Bikaner. Flow flow में पढ़ लिया, यहाँ पर एच आई एन नहीं है, ये टाइपिंग मिस्टेक है। ओके, देखिए राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी बीकानेर, क्या आंसर हो जाएगा? बीकानेर में ये वाली अकादमी है जिसने क्या किया था? प्रकाशित होने वाली पत्रिका जागती जोत का प्रकाशन किया था। देखिए राजस्थान का राज्य पशु क्या है? चिंकारा, कौन नहीं जानता है। नए दामाद के ससुराल में आने पर स्त्रियों द्वारा कौन से गीत गाए जाते हैं? यदि आप भी चाहते हैं कि आपके लिए गीत गाए जाएं तो जल्दी से इस जॉब को ले लो। देखिए पावना गीत गाए जाते हैं। क्या गाए जाते हैं? पावना गीत। गोरबंद गीत किस क्षेत्र में अत्यंत लोकप्रिय है? शेखावाटी क्षेत्र में। ओल्यू गीत कब गाया जाता है? किसी की याद में। ओल्यू किसी की याद में, रिलेट कर लीजिए। राजस्थान की लोक कलाओं, लोक संगीत के संरक्षण, लुप्त हो रही कलाओं की खोज, उनके उन्नयन बढ़ोतरी के लिए लोक कलाकारों को प्रोत्साहित कर उनके विकास के लिए प्रयासरत रूपायन संस्था कहाँ स्थित है? ठीक है, तो राजस्थान की जो संस्कृति खो रही है उसको वापस से जगाने के लिए, बढ़ाने के लिए जो संस्थान बनाया जा रहा है रूपायन संस्थान, वो कहाँ पर स्थित है? ये जोधपुर बोरुंदा में स्थित है। कहाँ पे? बोरुंदा जोधपुर में।
क्वेश्चन नंबर 50 पे आ गए हैं हम लोग। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल कब किया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क के हिसाब से, क्योंकि इसको यूनेस्को ने विश्व विरासत सूची में शामिल कर लिया है और वो कब किया था? उन्नीस सौ तिरासी में। क्वेश्चन नंबर 51, रेगिस्तान का कल्प वृक्ष किसे कहते हैं? खेजड़ी को कहते हैं। क्या ये राजस्थान का राज्य वृक्ष है? हाँ या ना में जवाब दें। राजस्थान का राज्य पुष्प क्या है? तो रोहिड़ा है, रिकोमेला अंडुलेटा इसका साइंटिफिक नेम है। किस वृक्ष को राज्य का राज्य वृक्ष कहते हैं? तो ये लो, आपसे अभी क्वेश्चन पूछा और आ गया खेजड़ी। इसको क्या बोलते हैं? प्रोसोसिप सिनेरिया इसका साइंटिफिक नेम है। राजस्थान का राज्य पक्षी का दर्जा गोडावण को दिया गया है। क्या बोला जाता है इसे? क्रायोटिस नाइग्रीसेट्स। उसके बाद गुड़ला पर्व कब मनाया जाता है? तो गणगौर से एक दिन पूर्व गुड़ला पर्व मनाया जाता है। तो रेडियो एफएम पर जो गाने आते हैं उसको जिस दिलचस्पी के साथ आप लोग सुनते हैं उसी दिलचस्पी के साथ ये क्वेश्चन आप लोग पढ़ के जाइए, आपको बहुत मददगार साबित होंगे। क्वेश्चन नंबर 56, नागदा का प्राचीन सहस्रबाहु मंदिर कहाँ स्थित है? उदयपुर जिले में कैलाशपुरी के तालाब के किनारे। कहाँ पर है? कैलाशपुरी के तालाब के किनारे ये मंदिर स्थित है। मथानिया सौर ऊर्जा संयंत्र राजस्थान के किस जिले में है? तो जोधपुर में है। राजस्थान की बहुरूपिया कला को विश्व के अनेक राष्ट्रों में प्रदर्शित करने वाले कलाकार का नाम क्या है? बहुरूपिया जो बनकर के आते हैं, लोगों का एंटरटेनमेंट करते हैं, तो वो प्रदर्शित करने वाले कलाकार का नाम क्या है जो दूसरे राष्ट्रों में भी जाते हैं? इनका नाम है जानकी लाल भांड। राजस्थान के सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाले जिले का नाम क्या है? तो वो क्या है? जयपुर। सबसे ज़्यादा अनुसूचित जन जो जाति होती है वो कहाँ पर रहती है? जयपुर में रहती है। राजस्थान की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये चंबल है। राजस्थान उच्च न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जोधपुर में स्थित है। बात मुख्यालय की हो रही है। तो आप लोग इससे संबंधित एक क्वेश्चन का आंसर दें। यदि मुख्यालय जो है वो जोधपुर में है तो इसकी जो पीठ है वो कहाँ पर है? राज्य में पूर्ण बहाव के आधार पर सबसे लंबी नदी कौन सी है? वो है बनास। पूर्ण बहाव के आधार पर पूछी गई है। राजस्थान की प्रथम महिला मंत्री कौन थी? श्रीमती कमला बेनीवाल। देखिए थोड़ा सा टाइपिंग एरर हो गई है, कम समय में अधिक कार्य करने पर ऐसा हो जाता है, सो आप इसे माइंड ना करें, ठीक है। आगे देखिए, राजस्थान की प्रथम राजस्थानी फिल्म कौन सी बनी थी? That is Nazrano. Rajasthan की प्रथम राजस्थानी फिल्म कौन सी थी? नजरानो। राजस्थान का अबुल फजल किसे कहते हैं? मुहणोत नैणसी को।
राजस्थान की प्रथम महिला मुख्यमंत्री का नाम श्रीमती वसुंधरा राजे। बांगड़ के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? भोगीलाल पंड्या को। किस शहर को जल महलों की नगरी कहा जाता है? यह है डीग भरतपुर। राजस्थान का कानपुर किस शहर को कहा जाता है? तो वो है कोटा। राजस्थान में सर्वाधिक पशु जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो वो कौन सा है? उदयपुर। सबसे ज़्यादा पशु कहाँ पे पाए जाते हैं? उदयपुर। और सबसे ज़्यादा पशु मेले कहाँ पे होते हैं? कमेंट करके बताएं। राजस्थान का क्षेत्रफल देश के क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? तो ये कितना है? लगभग एक बटा दस भाग प्रतिशत है। तो पार्ट्स में पूछा जाए तो एक बटा दस भाग और प्रतिशत में पूछा जाए तो कितना है? लगभग दस पॉइंट चार एक प्रतिशत। राजस्थान का प्रथम विज्ञान एवं चिकित्सा विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो वो है जयपुर के अंदर। किस शहर को राजस्थान का गौरव भी कहा जाता है? तो ये है चित्तौड़गढ़। किस स्वाधीनता सेनानी को राजस्थान के गांधी के नाम से भी जाना जाता है? गोकुल भाई भट्ट को राजस्थान के गांधी के नाम से जाना जाता है। किस दुर्ग को राजस्थान का वेल्लोर कहा जाता है? भैंसरोडगढ़ दुर्ग को। राजस्थान की प्रथम महिला विधान सभाध्यक्ष का नाम क्या है? That is Sumitra Singh. Rajasthan का सर्वाधिक आर्द्र शहर कौन सा है? वो है माउंट आबू। और माउंट आबू कहाँ पर है? सिरोही में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 78 पर आ पहुंचे हैं। राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र जिला कौन सा है? वो है झालावाड़। राजस्थान राज्य का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? 30 मार्च को। लोक कलाओं के संरक्षण के लिए कार्यरत उदयपुर स्थित भारतीय लोक कला मंडल के संस्थापक कौन है? देवीलाल सामर। भारत सरकार द्वारा 1986 में स्थापित पश्चिम क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र कहाँ स्थित है? उदयपुर में। सन उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापित राजस्थान साहित्य अकादमी का मुख्यालय कहाँ पर है? राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर। याद रखिएगा उदयपुर में ये भी है पश्चिम क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र और उदयपुर में ही राजस्थान साहित्य अकादमी का मुख्यालय है। ललित कला का हम पहले पढ़ चुके हैं और संगीत क्षेत्र वाला भी हम पढ़ चुके हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 83, बाकियां से मिलते जुलता वह कौन सा वाद्य है जिसे रण क्षेत्र में बजाया जाता है? तो इसका नाम क्या है? भंगल या भेरी। रण क्षेत्र जैसे कि आपने रामायण देखी होगी, महाभारत देखी होगी, तो वहां पर सबसे पहले क्या होता है? एक वाद्य बजता है, क्या बोला जाता है उसे? भंगल या भेरी। राजसमंद जिले के किस गांव में आहड़ या आयड़ सभ्यता के समकालीन दो टीले प्राप्त हुए हैं? वो कहाँ पर? गिलुंड में। संत जम्बोजी ने किस संप्रदाय की स्थापना की? तो जम्बोजी ने विश्नोई संप्रदाय की स्थापना की। लोक देवता को याद करके जरूर जाएं। भक्त कवयित्री मीराबाई का जन्म स्थान मेड़ता हम पहले वीडियो में पढ़ चुके हैं।
देवी के रत जगे के समय महिलाओं द्वारा गाए जाने वाले जो गीत हैं, मंत्र हैं, वो क्या कहलाते हैं? चिड़जा कहलाते हैं। होता है ना, बोलते हैं हमारे आज राती जगह है। क्या है? राती जगह, रात को हम जागरण करेंगे और क्या करेंगे? गीत गाएंगे, मंत्र गाएंगे, तो उनको क्या बोला जाता है? चिरजा बोला जाता है। उसके बाद देखिए, अलौकिक शक्ति द्वारा किस कार्य को करना अथवा करवा देना क्या कहलाता है? इसे बोलते हैं पर्चा देना। तो कोई लोग यदि देवी देवता के यहाँ पे जाए गए होंगे तो आप लोगों को ये चीज़ पता होगी। आगे देखिए 89, श्रद्धालु अपने आराध्य लोक देवता की सोने, चांदी, पीतल, तांबे आदि धातुओं की बनी छोटी प्रतिगली गले में बांधते हैं, जिसे क्या कहते हैं? नावा या चौकी, है ना। कौन कौन अपने गले में बांधता है यहाँ पे कमेंट करके बताएं। 90, लोकमानस में सुगन चिड़ी को किस माता का स्वरूप माना जाता है? तो सुगन चिड़ी को आवड़ माता का स्वरूप माना जाता है। 91, आवड़ माता जैसलमेर के किस राजवंश की कुलदेवी थी? तो यह है भाटी राजवंश, भाटी राजवंश। गलियाकोट डूंगरपुर में किस मुस्लिम संत की दरगाह है? फखरुद्दीन जी की दरगाह है। गुड़ला त्योहार राजस्थान के मारवाड़ क्षेत्र में कब से कब तक मनाया जाता है? पहले भी पढ़ चुके हैं हम, गुड़ला की बात कर चुके हैं। अब ये पूछा है कि कब मनाया जाता है, तो चैत्र कृष्ण अष्टमी से चैत्र शुक्ल तृतीया तक। ओके, गलता जयपुर में किस संप्रदाय की पीठ है? तो रामानुज संप्रदाय की पीठ है। 95, गुरु पूर्णिमा किस माह में आती है? आषाढ़ माह में आती है। वैशाख शुक्ल तृतीय को क्या कहते हैं? आखा तीज या अक्षय तृतीया भी कहते हैं। वैशाख शुक्ल तृतीय को आखा तीज और अक्षय तृतीया, जहां पर सारी बुकिंग फुल होती है। आगे देखिए, रखड़ी क्या है? सिर पर पहना जाने वाला आभूषण है। मौनी अमावस्या के दिन मौन व्रत रखा जाता है, यह किस दिन आती है? माघ अमावस्या के दिन। ठीक है, मौनी और माघ, मैं मैं। मल्लीनाथ का पशु मेला कहाँ लगता है? तिलवाड़ा, बाड़मेर। थेवा कला के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? प्रतापगढ़। राज्य के किन जिलों में एक भी नदी नहीं बहती है? बीकानेर और चूरू में। राजसमंद जिले का मोलेला गांव किस कला के लिए प्रसिद्ध है? टेराकोटा मिट्टी की मूर्तियों के लिए। ब्लैक पोट्री के नाम से कौन सा नगर जो है वो प्रसिद्ध है? तो कोटा। किस लोक देवता को जाहर पीर कहा जाता है? गोगा जी को। चूहों की देवी करणी माता देशनोक बीकानेर। लांगुरिया गीत किस मंदिर में? केला देवी मंदिर करौली में। कौन सा मेला आदिवासियों के कुंभ के रूप में जाना जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वेणेश्वर मेला डूंगरपुर। वेणेश्वर मेला डूंगरपुर। गालव ऋषि के आश्रम के रूप में राजस्थान का कौन सा तीर्थ स्थित जाना जाता है? गलताजी जयपुर। रुणीजा गांव में कौन से लोक देवता का मंदिर है? तो बाबा रामदेव जी का। सालासर बालाजी का धाम किस जिले में है? चूरू जिले में है। वही बाहर से बहुत लोग आते हैं यहाँ पर भी। कौन से जैन जैन तीर्थंकर को उदयपुर जिले के आदिवासी काला बाबा के नाम से पूजते हैं? वो कौन है? ऋषभ देव जी का जो है जैन तीर्थंकर हैं। जैन तीर्थंकर के कितने हैं टोटल? चौबीस। और चौबीसवें कौन है? कमेंट करके बताएं। किस नागवंशीय जाट लोक देवता ने मेर लुटेरों से गाय छुड़ाने के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी थी? ठीक है, आजकल तो लोग गायों को इतना वो नहीं करते हैं, पूजा नहीं करते हैं, उन्हें इतना मान सम्मान नहीं देते हैं। तो पहले लोग क्या करते थे, उनके लिए अपने प्राणों की आहुति तक दे दिया करते थे। तो ये कौन थे? तेजाजी थे। रानी सती माता झुंझुनू का वास्तविक नाम क्या था? ये है नारायणी। आई माता बिलाड़ा जोधपुर किस लोक देवता की शिष्या थी? रामदेव जी की। राजसमंद झील के किनारे नौ चौकी पाल पर किस लोक देवी का मंदिर बना हुआ है? तो ये है घेवर माता का मंदिर। कौन से लोक देवता राजस्थान के गांव-गांव में भूमि रक्षक देवता के रूप में पूजे जाते हैं? तो भूमि रक्षक से आप रिलेट कर लीजिए, कौन है ये? भूमिया जी। भूमि रक्षक भूमिया जी। शीतला माता का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? चाकसू जयपुर में। लोक देवता हड़बूजी किस शासन के समकालीन थे? तो ये थे राव जोधा के समकालीन। लोक देवता तेजाजी की घोड़ी का नाम क्या है? लीलणी। तेजाजी लीलणी। देखो यहाँ पे भी जय दो बार आ रहा है, तो यहाँ पे भी लय दो बार आ रहा है। ये इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको थोड़ा याद रह जाए। आगे देखिए 120, देवनारायण जी की फड़ किस जाति के भोपों द्वारा बाची जाती है? तो गुर्जर जाति के द्वारा। धौलपुर जिले के बाड़ी कस्बे से दो किलोमीटर दूरी पर धौलपुर बाड़ी रोड पर एक विशाल पक्की झील स्थित है, जिसे बादशाह जहांगीर के मनसबदार सुलेह खां ने 1622 ईस्वी में बनवाया था। यह झील विदेशी पक्षियों का नया शीतकालीन बसेरा बन गया है। तो इस झील का नाम क्या है वो आपको बताना है। तालाब ए शाही। सभी तीर्थों का भांजा कहा जाने वाले धौलपुर जिले में स्थित इस तीर्थ स्थल पर प्रतिवर्ष भादों की देवछठ को बहुत बड़ा मेला लगता है, जिसमें हजारों की संख्या में दूर दूर से श्रद्धालु आते हैं। तो इसका नाम क्या है? मचकुंड। जयानक भट्ट रचित पुस्तक पृथ्वीराज विजय किस भाषा में है? संस्कृत। ये याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन से क्वेश्चन याद कीजिए। तो किस भाषा में है ये? संस्कृत भाषा में। हिंदू मुस्लिम एकता की प्रतीक मोनी सिद्ध बाबा की मज़ार कहाँ स्थित है? धौलपुर में। बाबा किला कहाँ स्थित है? अलवर में। कवि पृथ्वीराज राठौड़ की रचनाएं किस भाषा में है? डिंगल। आहड़ के संस्कृत भाषा के 977 ईस्वी के किस शिलालेख में मेवाड़ के तीन राजाओं अल्लट, नरवाहन, शक्ति कुमार के नामों के उल्लेख हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? देवकुली का शिलालेख। क्वेश्चन नंबर 28, राजस्थान के किस लेखक को राजस्थानी जुबान की मशाल कहा जाता है? राजस्थानी भाषा के शब्दकोश के लेखक सीताराम लाला को।
महिला शिक्षा के प्रसार के लिए समर्पित पद्मश्री विजेता मिस लूटर का कार्यक्षेत्र कहाँ था? ये था जयपुर में। जोधपुर के मंडोर स्थित विष्णु मंदिर का आठ सौ इकसठ ईस्वी का शिलालेख मंडोर के प्रतिहार वंश के शासकों के बारे में जानकारी देता है, तो यह किस भाषा में है? संस्कृत भाषा में है, संस्कृत। हल्दीघाटी युद्ध के शुरू होने से पूर्व अकबर की शाही सेना ने जिस स्थान पर डेरा डाला था उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है शाही बाग। राणा प्रताप के घोड़े की समाधि कहाँ स्थित है? हल्दी घाटी में। अकबर ने चित्तौड़ पर कब आक्रमण का कर कब्जा किया? तो पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में। अकबर के चित्तौड़ पर आक्रमण के समय किसके नेतृत्व में हजारों राजपूतों ने मुगल सेना का मुकाबला किया? तो वो कौन थे? वीर जयमल और पत्ता ने। हल्दीघाटी युद्ध में शहीद हुए राणा प्रताप के सेनापति पठान हकीम खां सूरी की समाधि कहाँ स्थित है? खमनोर गांव के रक्त तलाई के मैदान में। हल्दी घाटी के पास स्थित खमनोर गांव के रक्त तलाई के मैदान में ग्वालियर के किस राजकुमार ने अपने प्राण उत्सर्ग किए जिसकी समाधि भी वहां स्थित है? वो थे राम सिंह तंवर। हल्दीघाटी युद्ध में प्रताप के घोड़े चेतक घायल हो जाने पर परिस्थिति को समझते हुए किस वीर राजपूत ने राजचिन्ह और ध्वज अपने हाथ में ले लिया और प्रताप के स्थान पर स्वयं लड़कर प्रताप को युद्ध मैदान से बाहर निकाला था? तो ये कौन नहीं जानता है? राज राणा विदा जाला मान। महाराणा प्रताप का राजतिलक कब और कहाँ हुआ? पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में गोगुंदा में हुआ। राणा प्रताप और अकबर की सेना के मध्य हल्दीघाटी का प्रसिद्ध युद्ध किस दिन प्रारंभ हुआ? अठारह जून पंद्रह सौ छिहत्तर को ऑलरेडी देख चुके हैं। हल्दीघाटी के युद्ध में किस मैदान में राणा प्रताप मुगल सेना से गिर गए थे? खमनोर गांव के रक्त तलाई के मैदान में। राजस्थान में खारे पानी की झीलें किस सागर के अवशेष वहां पर हैं? तो ये है टेथिस सागर के। पश्चिमी रेगिस्तान की सबसे लंबी नदी कौन सी है भाई? ये है बनास नदी। विश्व की सबसे प्राचीन वलित पर्वतमाला कौन सी है? तो विंध्य पर्वतमाला। बात की जा रही है यहाँ पर स्पेशली वलित की, तो ध्यान रखिएगा, आंसर गलत ना कीजिए। वलित विंध्य पर्वतमाला। अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर है। कौन कौन गया है यहाँ पर? राजस्थान में अरावली उत्तर पूर्व में किस जिले में प्रवेश करती है? तो याद रखिए झुंझुनू में। राजस्थान का आर्द्रतम जिला कौन सा है? पढ़ चुके हैं झालावाड़। राजस्थान में चलने वाली शुष्क और धूल भरी हवाएं कौन सी है? लू, पढ़ चुके हैं। राजस्थान का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? फलोदी, पढ़ चुके। डूंगरपुर और बांसवाड़ा को पृथक करने वाली नदी कौन सी है? माही नदी। राजस्थान में बांध बरेठा बांध कहाँ स्थित है? तो भरतपुर। चूलिया प्रपात जल प्रपात किस नदी पर स्थित है? तो चंबल पर जल प्रपात। लूनी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? आना सागर।
आना सागर, ओके, और सब लोग जानते ही हैं अजमेर। राजस्थान में किस जिले में सबसे ज़्यादा वन कहाँ पाए जाते हैं? तो उदयपुर में। रेगिस्तान वन रोपण और भू संरक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो जोधपुर में। खनन क्षेत्र में होने वाली आय की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो आठवां। राजस्थान में मैंगनीज हेतु का सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है? मैंगनीज का बांसवाड़ा। देश की एकमात्र टंगस्टन की जो खान है वो राज्य में कहाँ पर है? तो डेगाना नागौर में। भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, देश की एकमात्र है टंगस्टन की खान डेगाना नागौर में है। राजस्थान का सबसे अधिक फेल्सपार किस जिले से प्राप्त किया जाता है? तो अजमेर से। मांडो की पाल डूंगरपुर किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो फ्लोराइट के लिए। झामर कोटड़ा किस जिले में स्थित है? उदयपुर। राजस्थान की पहली विशिष्ट अश्वगंधा मंडी कहाँ पर बनाई गई है? झालावाड़। जो काश्तकार किसी अन्य के खेत को किराए पर जोतता था उस काश्तकार को कहा जाता था मुकाती। राजस्थान की किस रियासत का पूनावाड़ा कांड से संबद्ध है? तो डूंगरपुर। राजपुताना हरिजन सेवा संघ की स्थापना किसने की? रामनारायण चौधरी ने। किस कुएं को रेगिस्तान का जलमहल कहा जाता है? बाटाड़ू के कुएं को। तनोट माता के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? महारावल तनुज ने। सल्तनत काल में निर्मित अतारकीन दरवाजा किस जिले में स्थित है? नागौर में। डिंगल शब्दकोश किसने तैयार किया था? पंडित रामकरण आसोपा ने। जैसलमेर किले का दोहरा परकोटा क्या कहलाता है? कमरकोट। सतलज घाटी योजना किसने तैयार की थी? आरजी केनेडी ने। गंग नहर का उद्घाटन किसने किया था? वायसराय लॉर्ड इरविन ने। किस अधिवेशन से जमनालाल बजाज गांधी जी के पांचवें पुत्र कहलाए? नागपुर अधिवेशन। इंपॉर्टेंट है, गांधी जी के पांचवें पुत्र कौन कहलाते हैं? जमनालाल बजाज। बाघ परियोजना के सूत्रधार कौन थे? कैलाश सांखला। राजस्थान नहर के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? डॉक्टर कंवर सेन को। किस युद्ध में जोधपुर महाराणा सरदार सिंह ने सेना चीन भेजी थी? तो बक्सर युद्ध। कौन सा जिला पोलो का घर कहलाता है? जोधपुर। राजस्थान का प्रवेश द्वार भरतपुर। महुआ के पेड़ पाए जाते हैं उदयपुर व चित्तौड़गढ़ में। राजस्थान में छपनिया अकाल किस वर्ष पड़ा? 1956 में। मानसून वर्षा किस दिशा में बढ़ती है? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर। याद रखें दिशा कहाँ से कहाँ तक? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर। राजस्थान में गुरु शिखर चोटी की ऊंचाई कितनी है? ये है 1722 मीटर। वेरी इंपॉर्टेंट। पूछ सकते हैं कि ये जो पर्वतमालाएं हैं, चोटियां हैं, इनका आरोही क्रम अवरोही क्रम बताएं ऊंचाई की दृष्टि से, तो उसमें काम आती है ये। बाकी इतने आंकड़े जो है डीप में नहीं पूछे जाते हैं। राजस्थान में किस शहर को सन सिटी के नाम से जाना जाता है? जोधपुर। राजस्थान की आकृति कैसी है? विषमकोण चतुर्भुज। राजस्थान की किस जिले का क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा है? तो जैसलमेर। राज्य की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? उनसठ सौ बीस, पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर है।
राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? धौलपुर। राजस्थान का सागवान कौन सा वृक्ष कहलाता है? रोहिड़ा। राजस्थान के किस क्षेत्र में सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं? दक्षिणी। जून माह में सूर्य किस जिले में लंबवत चमकता है? तो बांसवाड़ा। राजस्थान में पूर्ण मरुस्थल वाले जिले हैं जैसलमेर और बाड़मेर। यहाँ पे मतलब पूरा का पूरा क्या है? मरुस्थलीय भाग ही है। राजस्थान के कौन से भाग में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो दक्षिणी पूर्वी झालावाड़ में। राजस्थान में सर्वाधिक तहसीलों की संख्या किस जिले में है? तो जयपुर में, याद रखिए। राजस्थान में सर्वप्रथम सूर्योदय किस जिले में होता है? भाई सबसे पूर्व में धौलपुर है तो धौलपुर में होगा। उड़िया पठार किस जिले में स्थित है? सिरोही में। राजस्थान में किन वनों का अभाव है? तो शंकुधारी वनों का अभाव है, शंकुधारी वन। राजस्थान के क्षेत्रफल का कितना भूभाग रेगिस्तानी है, मरुस्थलीय है? तो लगभग दो तिहाई भाग जो है वो मरुस्थलीय है। राजस्थान के पश्चिम भाग में पाए जाने वाला सर्वाधिक विषैला सर्प कौन सा है? तो पीवना सर्प। राजस्थान के पूर्णतया वनस्पति रहित क्षेत्र कौन सा है? समगांव जैसलमेर, जहाँ पे कोई भी पेड़ पौधे, कोई वनस्पति वहाँ पर नहीं है। राजस्थान के किस जिले में सूर्य किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है? तो सबसे ज़्यादा तिरछापन जो होता है वो श्री गंगानगर में, और सबसे सीधी कहाँ पे पड़ती है बताइए? लंबवत। राजस्थान का क्षेत्रफल इजराइल से कितना गुना है? सत्रह गुना बड़ा है क्षेत्रफल। राजस्थान की 1070 किलोमीटर लंबी पाकिस्तान से लगी सीमा रेखा का जो नाम है वो रेड क्लिफ रेखा है। तो इसकी लंबाई कितनी है? इतनी। और कहाँ से लगी है? पाकिस्तान से। कर्क रेखा राजस्थान के किस जिले से छूती हुई गुजरती है? तो डूंगरपुर और बांसवाड़ा से। राजस्थान में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जो जिला है वो है जयपुर। थार के रेगिस्तान के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत राजस्थान में है? तो अट्ठावन प्रतिशत। मतलब थार का रेगिस्तान जितना फैला हुआ है ना, उसके सौ प्रतिशत में से अट्ठावन प्रतिशत तो राजस्थान में ही है। राजस्थान के क्षेत्र रेगिस्तान में रेत के विशाल लहरदार टीले को क्या कहते हैं? तो धोरे। राजस्थान का एकमात्र जीवाश्म पार्क कौन सा है? आकल गांव जैसलमेर में स्थित है। मारवाड़ का प्रताप किसे माना जाता है? चंद्रसेन को। राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? विजय सिंह पथिक को। उत्तर भारत का एकमात्र रावण मंदिर जोधपुर में। राजस्थान की मीराबाई की जन्मभूमि मेड़ता सिटी। राजस्थान में भक्ति आंदोलन प्रारंभ करने का जो श्रेय है वो किसे जाता है? गन्ना जी को। राजस्थान के किस लोक देवता ने मुस्लिम आक्रमणकारी महमूद गजनवी के साथ युद्ध किया था? तो गोगा जी। ढोल नृत्य किस क्षेत्र में किया जाता है? जालोर में। राजस्थान का शासन सचिवालय कहाँ स्थित है? जयपुर में। राजस्थान संगीत नाटक अकादमी जोधपुर। एशिया की सबसे बड़ी ऊन की मंडी बीकानेर।
राजस्थान का सबसे प्राचीन संगठित उद्योग सूती वस्त्र उद्योग। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र Sewar Bharatpur. Annals and Antiquities of Rajasthan के रचयिता कर्नल जेम्स टोड। हमीर रासो किस भाषा के ग्रंथ जो है, जो हमीर रासो है वो किस भाषा में लिखा गया है? संस्कृत में। तो ये समाप्त हुए आपके राजस्थान से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और साथ ही ये बता दूं आपको, जिन लोगों ने राजस्थान कोऑपरेटिव के ई बुक जो है परचेस की थी, उन सभी को जो पीडीएफ है 360 क्वेश्चन की वो प्रोवाइड करवा दी गई है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। जिन लोगों को ये 360 एमसीक्यू की पीडीएफ और साथ ही साथ ई बुक और अदर जो कंटेंट है राजस्थान कोऑपरेटिव रूल्स एक्ट और स्ट्रक्चर का जो भी आपको चाहिए, उसके लिए आप उन नंबर पर दिए हुए व्हाट्सअप नंबर पर एक बार कांटेक्ट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। धन्यवाद।